Welcome to my channel friends. आज की रेसिपी में हम बनाने जा रहे हैं veg spinach green kbab, जिसे हम हरा भरा कबाब भी कहते हैं। तो पालक का सीज़न है तो इस स्टार्टर को आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पे हमने पैन में हाफ़ पैन पानी बॉईल होने के लिए रख दिया था, जो कि अब अच्छे से हल्का गुनगुना हो चुका है। हम इसमें थोड़े से पालक के पत्ते लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। तो इसमें हमने थोड़े से पालक के पत्ते ऐड कर दिए हैं। इन पत्तों को हम ओपन ही बॉईल करेंगे, जिससे इन पत्तों का हरा रंग बना रहे। तो इन सारे पत्तों को अच्छी तरीके से हम पानी में डाल देंगे और एक बॉयल आने तक का वेट करेंगे। जैसे ही पानी में एक उबाल आ जाएगा, हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो अच्छे से सारे पत्तों को फॉक की हेल्प से हमने अच्छे से पानी में डीप कर दिया है। देखिए ये पानी अच्छी तरीके से उबल चुका है, पत्तों को बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। अब हम इसे साइड में रख देंगे और एक दूसरा पैन ले लेंगे, उसमें दो बड़े चम्मच हम ऐड करेंगे वेजिटेबल ऑयल। इसमें हमने ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें हमने ऐड कर दिया है हाफ टेबल स्पून के करीब जीरा। यहाँ हमने सारी चीज़ें चॉप कर ली हैं, दो से तीन गार्लिक, तीन से चार ग्रीन चिली, एक बड़ी प्याज, पाँच से छः स्टिक्स बीन्स की, थोड़े से कोरिएंडर लीव और एक बड़ी कैप्सिकम। तो इन सबको हमने फाइनली चॉप्ड कर दिया है और इन सबको वन बाई वन इसमें हमने ऐड कर दिया है। इन सबको अच्छे तरीके से सौटे कर लेंगे, बहुत ज़्यादा अभी कुक नहीं करना है। इसको थोड़ा सा दो से चार मिनट पकने का वेट करेंगे, अच्छे से चलाते रहेंगे। इसमें ऐड कर दिया हमने थोड़ा सा चाट मसाला। अब इसमें हम थोड़ा सा ऐड करेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर। यहाँ हमने ऐड किया है ब्लैक सॉल्ट। तो भुने हुए जीरे का पाउडर आप वन टेबल स्पून ऐड कर सकते हैं। तो और इसमें हमने ऐड कर दिया है थोड़ा सा वाइट सॉल्ट, थोड़ा सा सब्जी मसाला और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, जो कि टोटली ऑप्शनल है। आप चाहें तो सिर्फ ग्रीन चिली से भी बना सकते हैं। तो इन सबको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और इसे दो से चार मिनट तक अच्छे से पकने देंगे, ताकि हमारे सारे मसाले अच्छे तरीके से पक जाएं। तो इसको इसी तरीके से दो से चार मिनट तक थोड़ी थोड़ी देर पे हम इसे चलाते रहेंगे। जब हमारे मसाले अच्छी तरीके से पक जाएंगे फिर हम चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ और सब्जियां भी थोड़ी सी पक जाएंगी। अब इसमें ऐड हम कर देंगे अपना बॉईल किया हुआ पालक। तो आप इसी स्टेज पर अपना बॉईल किया हुआ पालक इसमें ऐड कर दें और इसे भी अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर दें। तो देखिए यहाँ पे अच्छी तरीके से सारे स्पाइसेस के साथ हमने मसालों को मिक्स कर दिया है। इसमें ऐड कर देंगे हमें, हमने थोड़ी सी यहाँ पे फ्रोज़न मटर ली है। अगर आप वैसी मटर यूज़ करते हैं तो उसे बॉईल करके ऐड करें या फिर स्टार्टिंग में ही डाल दें ताकि मटर भी सारी सब्जियों के साथ अच्छी तरीके से पक जाए। तो यहाँ मैंने फ्रोज़न मटर यूज़ की थी, इसीलिए मैंने लास्ट में ऐड किया है। उसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और अब इस स्टफिंग को अच्छे से ठंडा होने के बाद हम इसे मिक्सर में पीस लेंगे। मैंने स्टफिंग को ठंडा होने के लिए रख दिया था। जब ये अच्छे से प्रॉपर तरीके से ठंडी हो गई तो हम इसे मिक्सी के छोटे जार में डाल के अच्छे तरीके से एक दरदरा सा पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ हमारा पेस्ट रेडी है। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ हम सारे पेस्ट को एक प्लेट में अच्छे तरीके से निकाल लेंगे और इसमें ऐड करेंगे हम दो बॉइल्ड किए हुए पटेटोज़ और इसमें ऐड करेंगे कम से कम पाँच से छः चम्मच ब्रेड क्रम्स। तो और इसमें एक बड़ा चम्मच हम ऐड करेंगे, एक बड़ा चम्मच भर के ऐड करेंगे कॉर्नफ्लोर। तो इन तीनों चीज़ों को ऐड करने के बाद हम इसका अच्छी तरीके से डो बनाएँगे। इसमें थोड़ा सा हमने सॉल्ट भी ऐड किया। सॉल्ट आप थोड़ा ही ऐड करें क्योंकि पहले भी हमने वेजिटेबल्स कुक करने के लिए सॉल्ट ऐड किया था। तो इसको अच्छी तरीके से आप डो बना लें। अगर आपको लगता हो कि आपका डो ज़्यादा गीला है और ड्राई नहीं हो पाया है तो आप इसमें चाहें तो ब्रेड क्रम्स और ऐड कर सकते हैं। वो सारे मॉइस्चर को अच्छी तरीके से सोक कर लेगा। तो इसी तरीके से कोई भी लम्स ना रहें। अगर पोटैटो आपका ठंडा हो गया तो आप उसको अच्छे से ग्रेट करके डालें। अगर पोटैटो गर्म है तो वो अच्छे तरीके से मैश हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमारा डो रेडी हो चुका है। थोड़े से हम ब्रेड क्रम्स अलग से ले लेंगे और हाथों पे अच्छे से ऑयल ग्रीस करके अब हम चलते हैं अपना कबाब बनाने की तरफ। तो हमने थोड़े से यहाँ पे स्टफिंग हाथ में ली है और उसको हम अपने डो में से थोड़ा सा मटेरियल हमने हाथ में ले लिया और उसे हम अच्छी तरीके से एक शेप दे देंगे और उसको डीप करेंगे हम ब्रेड क्रम्स में। और आपको इस तरीके से छोटी सी टिक्की का शेप दे देना है या फिर आप जो भी शेप चाहें वैसा बना सकते हैं। वैसे तो हरे भरे कबाब इसी तरीके से बनाए जाते हैं, तो आप इस तरीके से छोटी सी टिक्की बना लें और अच्छे से उसे हाथों से शेप देते हुए ब्रेड क्रम्स में अच्छे तरीके से डीप कर लें और उस पर हाफ कैशियो ऐसे लगा दें, देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमारे हमारे सारे कबाब बन के रेडी हो चुके हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे तुरंत भी फ्राई कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसके थो, इसे थोड़ी देर के लिए रेफ्रिजरेटर में सेट होने के लिए रख दें, जिससे कि ब्रेड क्रम्स ऑयल में ज़्यादा रिलीज़ ना हो। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे तुरंत भी बॉयल कर सकते हैं। मैंने इसे थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए रख दिया था। अब यहाँ हमने कढ़ाई में अच्छे से ऑयल हीट कर लिया है। आप ध्यान रखें कि तेल हमारा अच्छी तरीके से गर्म होना चाहिए, अदरवाइज़ ये ऑयल एब्जॉर्ब करने लगेगा और इसी में इसमें क्रैक्स पड़ जाएंगे। तो आप इसे अच्छे तरीके से इसे ऑयल में डाल दें जबकि ऑयल तेज़ गर्म हो। तो हमने यहाँ पे दो कबाब को इस तरह फ्राई होने के लिए डाल दिया है और इसे आपको जिस भी जिस स्पैचुला के हेल्प से या फोक के हेल्प से जिससे भी टर्न करने में कंफर्टेबल हो आप उस चीज़ से इसे टर्न करके फ्राई कर लीजिए। तो अच्छी तरीके से दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो देखिए इस तरीके से टर्न करते हुए हम इसे फ्राई कर लेंगे और गैस की फ्लेम बहुत ज़्यादा भी तेज़ ना हो, अदरवाइज़ ये अच्छे से कुक नहीं हो पाएंगे और जलने लगेंगे। तो देखिए हमारे कबाब यहाँ पे हम इसी तरीके से वन बाय वन सारे कबाब फ्राई करके रेडी कर लेंगे। आप चाहें तो आप इसे सोलो फ्राई भी कर सकते हैं, पर मैं यहाँ पे इसे डीप फ्राई कर रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से ब्राउन कलर होने तक हम इन कबाब को अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
आप जब भी ऑयल में कबाब डालें वन बाय वन, उसे फिर से अपने हाथों से अच्छे से प्रेस कर लें ताकि उसके क्रम्स अच्छे से चिपक जाएं और उसको एक अच्छे से शेप वापस से दे दें और उसके बाद आप उसको ऑयल में फ्राई करें। तो इस तरीके से हम स्पैचुला के हेल्प से इसे निकाल लेंगे। तो वन बाय वन इसी तरीके से इसी सेम प्रोसेस से हम सारे कबाब को फ्राई करके रेडी कर लेंगे। बस इसमें हमें मेनली यही ध्यान रखना है कि हमारा ऑयल बहुत ठंडा ना हो, अदरवाइज़ हमारे सारे कबाब जो हैं ऑयल भी एब्जॉर्ब कर लेंगे और इसमें क्रैक्स भी आ जाएंगे, अच्छे तरीके से फ्राई नहीं हो पाएंगे। तो इसी तरीके से हम सारे कबाब को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो बस हमारे सारे कबाब फ्राई होकर रेडी हो गए हैं। आप जो भी एक्सेस कबाब हो उसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। Now it's time to serve. देखिए हमने इस अच्छे से प्लेटिंग कर ली। आप इसे केचप के साथ सर्व करिए या जिस भी चीज़ से आपको पसंद हो आप ज़रूर ट्राई करेंगे। ऊपर से बहुत क्रिस्पी और अंदर से बहुत सॉफ्ट लगते हैं। तो आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.